हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को, पाइए चैनल से जुड़े latest video updates।
Hello and welcome to UP police भर्ती ऑनलाइन कोचिंग। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि UP POLICE CONSTABLE में भर्ती होने के लिए हाइट, चेस्ट और वेट कितनी होनी चाहिए और रनिंग के लिए कितने किलोमीटर की दौड़ होती है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले लंबाई देख लेते हैं। अगर आप सामान्य, अन्य पिछड़ा वर्ग या फिर अनुसूचित जाति के अभ्यर्थी हैं तो आपकी लंबाई अगर आप पुरुष हैं तो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। अगर आप महिला हैं तो एक सौ बावन सेंटीमीटर। लेकिन अगर आप अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी हैं तो अगर आप अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थी होने के साथ साथ पुरुष हैं तो एक सौ साठ सेंटीमीटर लंबाई होनी चाहिए। और अगर महिला हैं अनुसूचित जनजाति के तो आपकी लंबाई एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर होनी चाहिए। चेस्ट की बात कर लेते हैं, यानी कि सीना। अगर आप सामान्य जाति के हैं या अन्य पिछड़े वर्ग के जाति के हैं या फिर अनुसूचित जाति के अभ्यर्थी हैं तो आपका जो सीना होना चाहिए वो बिना फुलाए जब नापेंगे तो बिना फुलाए आपको उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए और फुलाने के बाद चौरासी सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। यानी कि जब आप बिना फुलाए सीने सीना नपवाएंगे तो आपकी उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए और उसके बाद पाँच सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए। अगर मान लीजिए आपका सीना बिना फुलाए इक्यासी है तो उसके बाद अगर जब फुलाने के बाद नापने नापेंगे तो आपका पाँच सेंटीमीटर इंक्रीज होना चाहिए। यानी इक्यासी अगर था तो छियासी होना चाहिए फुलाने के बाद, यानी कि उन्यासी मिनिमम उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए और फिर उसके बाद पाँच सेंटीमीटर का फुलाव चाहिए। अगर आप अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी हैं तो बिना फुलाए आपका सीना सतहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए और फुलाने के बाद बयासी सेंटीमीटर होना चाहिए। अगर आप महिला हैं तो महिलाओं के चेस्ट नहीं नापे जाते हैं, उनका वजन नापा जाता है। महिलाओं के वजन कम से कम चालीस किलोग्राम होने चाहिए, चाहे आप सामान्य के हों, चाहे अन्य पिछड़ा वर्ग के हों, चाहे अनुसूचित जाति के हों या फिर अनुसूचित जनजाति के, किसी भी जाति के हैं। और अगर आप महिला हैं तो आपकी जो भार होना चाहिए वह चालीस किलोग्राम कम से कम होना चाहिए। हम दौड़ की बात कर लेते हैं।
नई नियमावली के अनुसार रनिंग के नंबर नहीं दिए जाएंगे, बल्कि 4.8 किलोमीटर की दौड़ पुरुषों को 25 मिनट में और महिलाओं को 2.4 किलोमीटर की दौड़ 14 मिनट में पूरी करनी जरूरी होगी। यानी कि इस टाइम के अंदर आपको दौड़ पूरी करनी है।
मेडिकल में क्या क्या चेक किया जाता है मैं आपको बता देता हूँ। मेडिकल में knock knee, bow legs, flat feet, varicose veins, दूरदृष्टि एवं निकट दृष्टि दोष, कलर ब्लाइंडनेस, रिनीज परीक्षण, वेवर्स परीक्षण, इतनी चीज़ें चेक की जाती हैं और श्रवण शक्ति चेक की जाती है।
तो दोस्तों अगर आपको ये सब पता है तो अच्छी बात है कि नॉक नी बोलेक्स क्या होते हैं, फ्लैट फीट क्या होता है, लेकिन अगर आपको नहीं पता है तो इसके तुरंत बाद मैं एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं इसके बारे में बताऊंगा कि नॉक नी क्या होता है, बोलेक्स क्या होता है, या फिर ये सब चीज़ें क्या होती हैं और अगर ये प्रॉब्लम है आपको तो इसे ठीक कैसे किया जाता है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो आपका मिस ना हो। और अगर आप ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और मैं कमेंट्स के रिप्लाई तुरंत देता हूं, तो आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका।